हरे कृष्णा। आप सोच रहे होंगे कि मैंने ऐसा टाइटल क्यों रखा है कि क्या आपने गणेश जी की हत्या करने के लिए धन दिया है या रुपया दिया है? क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि आपने गणेश जी की हत्या करने के लिए किसी को रुपया दिया है। इस बात को समझने के लिए आपको ये पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। आज मैं आधुनिक युग में जो गणेश उत्सव हो रहा है उसके बारे में कहूंगा। यह उत्सव पूरे भारत में, विशेष करके महाराष्ट्र और गुजरात में होता है। सबसे पहले हम ये समझेंगे कि आजकल जो गणेश उत्सव हो रहा है, क्या वो वास्तव में शास्त्र द्वारा प्रमाणित है या फिर अपने मनमाने ढंग से हो रहा है। शास्त्र में गणेश की पूजा का वर्णन है, लेकिन आजकल जैसी पूजा होती है ऐसा वर्णन नहीं है। इस आधुनिक गणेश पूजा का प्रारंभ लोकमान्य तिलक ने किया था, जो किसी विशेष उद्देश्य को लेकर था, लेकिन लोगों ने उस उद्देश्य को समझे बिना इस गणेश उत्सव को चालू रखा। इस आधुनिक गणेश पूजा का प्रथम दोष यह है कि इनकी जो मूर्ति बनाई जाती है वो मूर्ति शास्त्र के अनुसार नहीं है, अर्थात मूर्ति का जो अलग-अलग रूप है वो शास्त्र के अनुसार नहीं है। जैसे आप ये फोटो में देख सकते हैं, आपने कभी पढ़ा है, आपने कभी पढ़ा है कि गणेश जी मोटरसाइकिल चला रहे हैं? ये फोटो देखिए, इसमें गणेश जी मोदी जी के साथ चाय पी रहे हैं। क्या शास्त्र में ऐसा वर्णन है कि मोदी जी और गणेश जी मिलकर चाय पी रहे हैं? मोदी जी एक जीव है और गणेश जी एक महान देवता है। इन दोनों को एक सम्मान स्तर के आसन पर बिठाना ही ये बहुत बड़ा अपराध है। फिर इस फोटो को देखिए, इसमें गणेश जी सेल्फी ले रहे हैं। क्या शास्त्र में ऐसा वर्णन है कि गणेश जी के पास एक एंड्रॉइड मोबाइल है और गणेश जी सेल्फी ले रहे हैं? फिर ये देखिए, राधा रानी के साथ शरीर कृष्ण का है, लेकिन जो सिर है वो गणेश जी का लगाया हुआ है, जो शास्त्र के अनुसार घोर अपमान है। अगर किसी, अगर कोई व्यक्ति किसी दूसरे की पत्नी के साथ अपना फोटो लगा ले तो क्या उसका पति चला लेगा? नहीं चलाएगा। तो क्या कृष्ण भगवान ऐसे चलाएंगे? शास्त्र के अनुसार ये एक प्रकार का घटिया मनोरंजन है गणेश उत्सव, जो हमें नरक की ओर ले जाएगा। इन मूर्खों ने देवता और भगवान और देवी देवताओं को मजाक समझकर रख लिया है।
इस गणेश पूजा का दूसरा दोष है कि ज्यादातर लोग गणेश जी को लाकर रोड पर स्थापना करते हैं, जहां पर बहुत सारे व्हीकल का धुआं आता है, मिट्टी उड़ती है, बहुत सारे व्हीकल रात भर आवाज करते हैं, गर्मी रहती है। ऐसी अवस्था में हम गणेश जी को रोड पर रख देते हैं और हम मजे से एसी में सो जाते हैं, लेकिन गणेश जी को रोड पर एक पुतला समझकर रख देते हैं। यह एक देवता का घोर अपमान है। इस आधुनिक पूजा का तीसरा दोष, जितने भी गणेश जी की स्थापना रहती है उतने दिन और जब विसर्जन होता है तब बहुत सारे फिल्मी गाने बजते हैं जो शास्त्र के अनुसार नहीं है। अगर आपके घर कोई प्रामाणिक साधु आएगा तो क्या आप जोर जोर से फिल्मी गाने बजाएंगे, गाएंगे? स्वाभाविक है, नहीं करेंगे ऐसे ही। तो ये देवता है, यह तो गणेश जी का अपराध है। फिर इस आधुनिक गणेश पूजा का चौथा दोष है कि गणेश जी की जो मूर्ति है वो गंदे पानी में विसर्जन की जाती है, जिसमें लोग मलमूत्र का त्याग करते हैं। अगर हमारे कोई संबंधी मर जाता है तो क्या हम हमारे संबंधी को ऐसे गंदी गटर के पानी में डालेंगे? स्वाभाविक नहीं डालेंगे। शास्त्र में वर्णन है कि अगर कोई विशेष पूजा के लिए गणेश जी की और कोई देवी देवता की मूर्ति की जरूरत पड़ती है तो ऐसी मूर्ति बनाने की जो पानी में पिघल जाए, पिघल जाए तुरंत, और वो पानी कैसा होना चाहिए? शुद्ध पानी होना चाहिए, गंदा पानी नहीं चलेगा। शायद आपने गणेश जी की मूर्ति को विसर्जन करने के बाद का सीन नहीं देखा है। आज मैं आपको गणेश जी की मूर्ति का विसर्जन करने का बाद का सीन दिखाऊंगा। ये फोटो देखिए, हम्म, यहां गणेश जी गंदी गटर में पड़े हैं। फिर इस फोटो को देखिए, ऐसा लग रहा है कि गणेश जी किसी युद्ध मैदान में युद्ध करते करते वीर गति को प्राप्त हुए हैं। फिर इस फोटो को देखिए, ऐसा लग रहा है कि किसी ने गणेश जी के हाथ काट दिए, काट दिए। फिर इस फोटो को देखिए, इसमें गणेश जी का जो रूप है शिव जी के रूप में है और उनका भी हाथ काट दिया है। फिर इस फोटो में देखिए, गणेश जी की मूर्ति को कैसे डाला है। इसमें गणेश जी पुकार रहे हैं, हे प्रभु, ऐसे करके, हे प्रभु आपने ये कैसी दुनिया बनाई है, इन्होंने मेरी हालत कैसे करके देखी है, कैसी हालत कर दी मेरी। आपने मेरे को विघ्न दूर करने की सेवा दिया था, लेकिन अभी तो मुझे मेरे ऊपर ही विघ्न आ गया है, लोग मुझे संकट में डाल रहे हैं, इस परिस्थिति से मुझे बचाइए।
ये थोड़ी देर में मेरे ऊपर बुलडोजर घुमाने वाले हैं। गणेश जी ऐसे कह रहे हैं भगवान को। देखो ये बुलडोजर नजीक आ रहा है इस फ़ोटो में। देखिए, बुलडोजर नजीक आ रहा है। ये देखिए, एक देवता पर बुलडोजर घुमाना कितना बड़ा पाप है। मैंने इस वीडियो का टाइटल दिया था, क्या आपने गणेश जी की हत्या करने के लिए किसी को धन दिया? मैं यही कहना चाहता था कि अगर आपने किसी को गणेश उत्सव में दान दिया है और विसर्जन के बाद ऐसे गणेश जी पर कोई बुलडोजर घुमाता है तो इसका अर्थ यह हुआ कि आपने गणेश जी की हत्या करने के लिए किसी को रुपया दिया है। यह तो महापाप है। आप अपनी बुद्धि लगाकर सोचिए कि ये जो आधुनिक गणेश पूजा है, उसका परिणाम क्या आएगा। शास्त्र के अनुसार बुद्धि लगा के सोचिए और फिर कमेंट दीजिए और प्रश्न पूछिए। हरे कृष्णा। धन्यवाद।